नमस्कार दोस्तों, court marriage consultant के इस वीडियो में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका अपना लॉयर हृदयेश कुमार। दोस्तों, आज जो हम वीडियो बना रहे हैं वो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड है और ये इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है कि ये देखा ये गया है कि कई बार आधार कार्ड, वोटर आईडी या किसी अदर डॉक्यूमेंट में एज को डिफरेंट डिफरेंट लिखा गया होता है। अब इस तरह के डॉक्यूमेंट को यदि प्रयोग करते हैं तो कई बार कपल्स के लिए ये मुसीबत का कारण बन जाते हैं और ऐसा देखा गया है कि ऐसी मैरिज करने वाले कपल को सलाखों के पीछे भी जाना पड़ा है। तो किस तरह से ऐसे डॉक्यूमेंट को प्रयोग करना है या उनमें पहले से आपको क्या तैयारी करनी है, इस संबंध में बात करेंगे। दूसरा, किन किन मिनिमम डॉक्यूमेंट के आधार पर आप मैरिज कर सकते हैं, इस संबंध में बात करेंगे। और साथ-साथ यहाँ पर यह भी बात करेंगे कि जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी हो गया है कि लड़की की जो एज है वो 18 से 21 कब तक की जा रही है। दोस्तों, उससे पहले भी मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हमारे भारत में जो मैरिज करने के लिए दो लॉ हैं, जिसमें एक है स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन और दूसरा है हिंदू मैरिज एक्ट 1955। अब आपने देखा होगा कि प्रैक्टिकली हिंदू मैरिज एक्ट को ज़्यादा प्रयोग क्यों किया जा रहा है और स्पेशल मैरिज एक्ट को उतना प्रयोग क्यों नहीं किया जा रहा, इस संबंध में भी थोड़ी सी चर्चा करते हैं। देखिए, स्पेशल मैरिज एक्ट से जब आप मैरिज करते हैं तो आपको पहले एप्लीकेशन देनी होती है, तीस दिन का नोटिस पीरियड होता है। इस बीच आपके करेक्टर वेरिफिकेशन के लिए यदि आपके घर इंफॉर्मेशन पहुंचती है तो इस तरह की स्थिति आप मान लीजिए आप लव मैरिज करना चाहते हैं, परिवार आपका उस मैरिज का विरोध कर रहा है, तो ये स्वाभाविक है कि आपको मैरिज करना मुश्किल ही नहीं, ना उम्मीदें उसकी ख़त्म सी हो जाती हैं, एक तरह से हम ये कह सकते हैं। तो ऐसी स्थिति में आपके पास क्या ऑप्शन हो, आप किस तरह से मैरिज करें, क्योंकि स्पेशल मैरिज एक्ट एक तरह से टिपिकल प्रोसीजर हो जाता है कोर्ट मैरिज का। तो यदि आप देखिए, हमारा दूसरा लॉ है हिंदू मैरिज एक्ट 1955। अब क्योंकि कई प्रदेशों में ऐसा है कि हिंदू मैरिज एक्ट 1955 की जो गाइडलाइन है उसको फॉलो नहीं किया जा रहा। यदि आप एग्जाम्पल के रूप में बिहार को ले लेते हैं तो बिहार में क्या है कि इवन आपकी अरेंज मैरिज भी हुई है और उसके रजिस्ट्रेशन के लिए भी आप जाते हैं तो वही नोटिस वाला प्रोसेस फॉलो किया जाता है, जिसमें एक ये टाइम टेकिंग प्रोसेस तो है ही है, साथ-साथ बहुत सारी परेशानियां होती हैं। आप वर्किंग हैं, आप पर इतना टाइम नहीं है, आप अपने शहर से दूर रहते हैं और आप अपनी प्लेस पर मैरिज रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आए हैं, तो उस स्थिति में आपको बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। या फिर आप एक ऐसे कपल हैं जो मैरिज करना चाह रहे हैं, जाति की दीवारों में को तोड़ करके मैरिज कर रहे हैं या धर्म की दीवारों को तोड़ करके मैरिज कर रहे हैं, आपका परिवार आपको सपोर्ट नहीं कर रहा है, आपके खिलाफ है, तो आप कैसे मैरिज करें। तो इसके लिए यदि आप हिंदू मैरिज एक्ट 1955 की गाइडलाइन को फॉलो करेंगे तो उसके आधार पर इजीली आप मैरिज कर पाते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको आर एस, यदि आप हिंदू, जैन, सिख और बौद्ध, ईसाई और मुस्लिम्स को छोड़कर यदि आप दूसरी किसी कम्युनिटी से आते हैं तो आप आर्य समाज मंदिर से अपनी मैरिज करा सकते हैं, यानी आपकी सेरेमनी कंडक्ट कराई जाएगी और उसके बाद उस ही आधार को बनाते हुए आपकी जो मैरिज है वो रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज, यानी जो मैरिज अधिकारी होते हैं, भिन्न भिन्न प्रदेशों में अलग अलग अधिकारियों को ये जिम्मेदारी दी गई है। कहीं एसडीएम इस जिम्मेदारी को निभाते हैं, किन्हीं कुछ जगह पर रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज इस जिम्मेदारी को निभाते हैं, या फिर इस तरह के मैरिज अधिकारी जो होते हैं उनके द्वारा आपकी मैरिज रजिस्टर्ड कराई जाती है और वहाँ से एक सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है जो मैरिज का ऑथेंटिक सर्टिफिकेट होता है, लीगल सर्टिफिकेट होता है, जो आपको पति और पत्नी के रूप में प्रूव करता है। मान लीजिए मुस्लिम हैं या ईसाई हैं, तो मुस्लिम के केस में आप रजिस्टर्ड काजी द्वारा निकाह करा सकते हैं और उसके बाद रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज की कोर्ट में प्रेजेंट होकर के अपनी मैरिज को रजिस्टर्ड करा सकते हैं। यदि आप ईसाई हैं तो आपकी मैरिज फादर के द्वारा कराई जाएगी और उसके बाद उसको रजिस्ट्रार ऑफ मैरिज की कोर्ट में प्रेजेंट करके आपको रजिस्टर्ड कराया जाएगा। उसके बाद आपको सर्टिफिकेट इस तरह से भी मिल सकता है। तो यानी आप किसी भी कम्युनिटी को आते हैं, आप according to Hindu marriage act 1955 का जो प्रोविज़न है, जो तरीका है, उसी के ज़रिए से आप मैरिज इजीली कर सकते हैं, जिससे कि आपके घर किसी तरह की कोई इन्फॉर्मेशन ना पहुंचे। और यदि आप ऐसे प्रदेश को बिलोंग करते हैं जहां पर मैरिज कराने के लिए नोटिस पब्लिश किया जाता है, तो आप court marriage consultant से संपर्क कर सकते हैं, जिससे कि हम आपकी इजीली तीन घंटे के अंदर मैरिज कंडक्ट करा देते हैं और उसको रजिस्टर्ड भी करा देते हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे कि यदि आपके डॉक्यूमेंट में एज कम है और आप ये सोचते हैं कि उसको आप एडिट करा करके, कई बार कपल्स की कॉल आती है मेरे पास, वो कहते हैं कि सर हमारी एक्चुअल में एज तो पूरी है पर आधार कार्ड पर वो गलत दे दी गई है, यानी मेरा जो जन्म हुआ है उसके हिसाब से मेरी उम्र पूरी है पर आधार कार्ड पर मेरी एज कम कर दी गई है, यदि मैं उसको एडिट करा लेता हूँ तो हमारी मैरिज हो सकती है क्या? या फिर किसी और डॉक्यूमेंट पर हमारी जो एज है वो गलत टाइप कर दी गई है, उसको हम एडिट करा के सही करा लें, या फिर प्रॉपर जेन्युइन तरीके से यानी आधार कार्ड को आधार कार्ड सेंटर से ही कराते हैं और उसके बाद वो हो जाता है तो उससे मैरिज कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ ये समझ लीजिए, जो आपकी एज है आधार कार्ड पर मेंशन की गई है, यदि वही सेम एज आपके एज के प्रूफ, यहाँ मैरिज में सबसे बड़ा फैक्टर होता है एज का प्रूफ। यदि जो भी एज का प्रूफ है, जैसे आपकी टेंथ क्लास का स्कूल सर्टिफिकेट है, आधार कार्ड में आपकी एज कम मेंशन की गई है, सपोज करिए आधार कार्ड से आपकी एज 19 वर्ष हो रही है, आप एक बॉय हैं और मैरिज करना चाह रहे हैं और टेंथ की मार्कशीट में आपकी एज 21 है, तो इस कंडीशन में आप अपने आधार कार्ड को अपडेट करा सकते हैं अपनी मार्कशीट के आधार पर, आपको कोई भी किसी तरह की परेशानी नहीं होगी। और इससे अलग यदि आपके birth certificate या आपकी मार्कशीट या राशन कार्ड पर आपकी एज कम दर्शाई गई है और आधार कार्ड पर भी आपकी एज कम है, ऐसी स्थिति में यदि आप आधार कार्ड को एडिट करा करके और किसी अदर डॉक्यूमेंट में भी किसी तरीके से एज घटा बढ़ा करके मैरिज करना चाहते हैं तो वो तरीका जेन्युइन नहीं माना जाएगा और उसके परिणाम ये होगा कि आपको सलाखों के पीछे जाना पड़ सकता है। तो ऐसी गलती आप कभी भी भूल कर भी ना करें। अब सबसे पहले हमें यह जान लेना चाहिए कि मैरिज की जो लीगल एज है वो क्या है। अभी हम 2023 में बात कर रहे हैं और इस समय जो लड़की की मैरिज की लीगल एज है वो 18 है और बॉय की जो लीगल एज है वो 21 है। साथ साथ आप ये जानिए कि आप कौन-कौन से डॉक्यूमेंट प्रयोग कर सकते हैं। देखिए, यहाँ पर मैंने पहले भी आपसे कहा कि मैरिज के लिए जो एज फैक्टर है वो इम्पोर्टेंट होता है। तो सबसे पहले आपके पास एज का एक ठोस प्रूफ होना चाहिए जिसमें आप स्कूल सर्टिफिकेट प्रयोग कर सकते हैं। टेंथ क्लास की आपके पास मार्कशीट है तो उसे प्रयोग कर सकते हैं। या कई बार इस तरह की स्थिति होती है कि किसी कपल ने टेंथ तक अपनी स्टडी नहीं की है, उससे कम स्टडी की है, तो आप उस केस में अपने, मान लीजिए आपने एट तक पढ़ाई की है तो एट तक की टीसी वगैरह भी आप प्रयोग कर सकते हैं age proof के रूप में। उसके अलावा आपके पास जन्म प्रमाण पत्र है, उसे आप प्रयोग कर सकते हैं, या फिर आपके पास कोई अदर डॉक्यूमेंट में ड्राइविंग लाइसेंस हो, passport हो, या ऐसा कोई और डॉक्यूमेंट जो ऑथेंटिक है, इसके लिए आप प्रयोग कर सकते हैं। देखिए, अब बात करते हैं Address proof की। तो जनरली Address proof में तो बहुत कॉमन से डॉक्यूमेंट लगते हैं। आपके पास मान लीजिए कोई बैंक की पासबुक है तो वो भी प्रयोग कर सकते हैं, यदि घर का राशन कार्ड है तो उसे भी प्रयोग कर सकते हैं, या फिर वोटर आईडी है तो उसे प्रयोग कर सकते हैं, आधार कार्ड है तो उसे प्रयोग कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस है, passport है, इस तरह के एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा कोई भी डॉक्यूमेंट आपके पास है जिसमें एड्रेस दिया गया है। अब बात आती है आईडी की। आईडी में जैसे पैन कार्ड है, वोटर आईडी है, आधार है, ड्राइविंग है, passport है, इन पर आपकी इस तरह से। और देखा यह गया है प्रैक्टिकली कि जब आप कोई भी एज का और एड्रेस का डॉक्यूमेंट प्रयोग कर रहे हैं तो आईडी स्वतः ही उसमें आ जाती है। तो इस तरह से जैसे आपने टेंथ का सर्टिफिकेट लिया और आधार कार्ड ले लिया तो केवल और केवल दो डॉक्यूमेंट के आधार पर आपकी मैरिज हो सकती है।
दोस्तों, यदि आपको ये हमारी जानकारी ठीक लगी हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।